Hello everyone, very good morning dear student. Student now take out your maths book. सारे बच्चे अपनी मैथ्स की बुक ओपन कर लेंगे। So let start chapter seven. हम लोग बेटा मैट्रिक स्पेस मैट्रिक मेजरमेंट पढ़ रहे थे ना, तो हम लोग स्टार्ट करेंगे लेंथ। लेंथ में पढ़ेंगे measuring length using non standard units, गैर मानक इकाइयों का उपयोग करके लंबाई मापने की लंबाई। In ancient time people use body parts to measure length. The following are the common measurement that were used. मापने की इकाई लंबाई। प्राचीन काल में लोगों ने लंबाई मापने के लिए शरीर के अंगों का इस्तेमाल किया था। बेटा जो मेजरमेंट होता था वो पहले के लोग जो होते थे वो शरीर के अंग से अपना मेजर लंबाई मीन्स करते थे। ओके, जैसे अभी आपको यहाँ पर बताया गया है hand span, foot span and cubit. Cubit means कोहनी से मेजर करना। ओके, चलिए एक एक करके हम समझते हैं। हैंड स्पेन क्या होता है? The distance between the tip of the thumb and the tip of the smallest finger in and outstretched hand. अंगूठे के सिरे और सबसे बाहरी हाथ की सबसे छोटी उंगली के सिरे के बीच की दूरी। जो अंगूठा का सिरा होता है बेटा और सबसे बाहरी हाथ की सबसे छोटी उंगली, उसके सिरे के बीच की दूरी क्या कहलाता है? हैंड स्पैन। मीन्स वहाँ से हम लोग क्या करते हैं, मेज़र करते हैं। ये जो कानी उंगली आपकी होती है ना छोटी वाली, यहाँ से और अंगूठे से मेज़र करते हैं। ओके, जैसे किसी चीज़ से हमें किसी चीज़ जैसे टेबल को मेज़र करना है तो हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे? अंगूठे से स्टार्ट करेंगे, छोटी उंगली से, फिर छोटी उंगली से, फिर अंगूठे से, ऐसे स्टार्ट करते हैं ना लेंथ को मेज़र करने के लिए बेटा, तो हम लोग हैंड स्पैन से करते हैं। ओके, एंड सेकंड क्या है? Foot span. This distance from the largest to the heel means foot span का काम है सबसे बड़े पैर की एड़ी से दूरी हम लोग मेज़र करते हैं। ओके, लार्जेस्ट मीन दूरी, largest distance from the largest to the heel. आप जो है कैसे करते हो बेटा, मेज़र करते हैं हम लोग सबसे बड़े पैर की एड़ी से, एड़ी से स्टार्ट करते हैं दूरी मेज़र करना। Okay, third cubit, the distance from the elbow, the distance from the elbow and tip of the largest finger. Okay, हम लोग बेटा क्या कहते हैं, कोहनी से सबसे बड़ी उंगली को की नोक तक की दूरी को मेजर करते हैं। कोहनी से मीन्स हाथ का जो ये कोहनी होता है बेटा, इसे क्या कहते हैं, क्यूबिट। क्यूबिट से स्टार्ट करते हैं सबसे बड़ी मीन्स कोहनी से सबसे बड़ी उंगली की नोक से, सबसे बड़ी उंगली की जो उंगली होती है उसकी नोक से कोहनी से स्टार्ट करते हैं, उसकी नोक तक की दूरी। ओके, जैसे यहाँ पर दिया गया फर्स्ट बेटा try to measure the length of any table at your home using hand span the figure alongside shows how to do this. हम लोग इसे कैसे मेजर करेंगे बेटा? अभी मैंने बताया हैंड स्पेन का। आपको बेटा कहाँ से मेजर करना है? सबसे अंगूठे के जो अंगूठे के सिरे से स्टार्ट करते हैं, सबसे बाहरी हाथ की सबसे छोटी उंगली के सिरे के बीच की दूरी से। तो हम लोग मेजर करेंगे यहाँ पर बेटा, लिखेंगे सेवन। ओके, हम लोग टेबल का मेजर करते हैं तो बेटा सेवन आता है मेजर करने पर, यहाँ पर मान लेते हैं सेवन आ गया। ओके, हम लोग स्टार्ट किया और मेजर कर लिया, सेवन आया बेटा। ओके, ऐसे ही now ask your father mother to measure the same table using is her hand span, यहाँ पर फाइव कर देंगे। Okay, how many hand span it's now five. Okay, do you think this is an accurate method of measurement? No, यहाँ पर नो करेंगे। ओके बेटा, give a reason for your answer, यहाँ दे देंगे because every one hand span have different size. Okay, सबका हैंड स्पेन का क्या होता है? डिफरेंट डिफरेंट साइज होता है। बेटा आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं आपको लिख के बता दे रही हूँ। Because लिखेंगे, because every one, because every one hand span, hand span, because every one hand span has have different size. Okay, have different size. कोई बच्चा स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करेगा, मैं आपको लिख के भी बता दी हूँ। Okay, because every one hand span have different size, ये होगा आपको। Give give a reason of your answer में because every one hand span have different size. Okay बेटा, सारे बच्चे कर लेंगे, यही आपको राइट करना है। एंड बी वाले में बेटा measure the same table using cubit, क्या होगा बेटा यहाँ पर थ्री आएगा। Now ask your father mother to do the same two, यहाँ पर राइट करेंगे। ओके, यहाँ पर थ्री एंड यहाँ पर two, because every one hand span have different size, यहाँ पर राइट करेंगे। एंड नेक्स्ट देखते हैं बेटा, what conclusion can you draw from this? This is also not accurate method of measurement. यहाँ पर this is also not accurate method of measurement ये राइट करेंगे। Okay, sorry, this is also not accurate method of measurement.
सी में बेटा क्या, ask your teacher to help you to measure the length and breadth of your classroom using your your foot length six and breadth आपका फोर, मीन्स चौड़ाई आपका फोर एंड लंबाई क्या होगा बेटा सिक्स आ जाएगा। ओके, ये फोर होगा breadth and length six. Use your body parts to find the measurement of the following objects. यहाँ पर बॉडी पार्ट से अपने क्या करना है, मेजर करना है। जैसे हाइट, चेयर की हाइट कितनी होगी हैंड स्पेन से एट, यहाँ पर मेजर किया है eight. And the length of the table cloth, table cloth जो होता है उसकी लंबाई कितनी होती है, टू क्यूबाइड, टू क्यूबाइड। ओके, यहाँ पर टू क्यूबाइड राइट करेंगे। The length of a flower bed foot span, यहाँ पर टू फुट स्पेन राइट करेंगे। ओके बेटा, एट, यहाँ पर two cubit foot span, two foot span write करेंगे। कोई बच्चा मिस्टेक नहीं करेगा, मुझसे क्लास ग्रुप में पूछ लेगा जिसको समझ में नहीं आएगा। And the length of the black board hand span, यहाँ पर seven hand span. The length of a soft board cubit में two cubit and the breadth of the pathway foot span में फोर फुट स्पेन। ओके, सारे बच्चे नोट करेंगे अपनी बुक में। ओके, सभी बच्चों को होमवर्क कंप्लीट करना है। यहाँ पर the length of black board seven hand span, length of a soft board two cubit and breadth of pathway foot span four foot span यहाँ पर होगा। ओके, सारे बच्चों को दिख रहा है ना, seven hand span, two cubit and four foot span. Okay, कर लेंगे बच्चों। Okay class, thank you, have a nice day.